जो भी बच्चा आज Canada Australia पढ़ने जाना चाहता है, उसकी कोई ना कोई ख्वाहिश होती है। ये ख्वाहिश पूरी करने के लिए अक्सर बच्चे घर से बाहर निकलते हैं। कंपैरिजन आपको करना चाहिए यदि आपको आज बाहर पढ़ने के लिए जाना है। सबसे पहला एस्पेक्ट होता है आपके पैसे कितने लगेंगे। आज Canada के अंदर जीआईसी ट्वेंटी थाउजेंड कर दी गई है। आज Canada जाने वाले बच्चे को कम से कम 40 लाख रुपए चाहिए। और क्या ऑप्शंस हैं लोग ढूंढ रहे हैं। यदि आप भी एक स्टूडेंट हैं और Canada जाने की तैयारी कर रहे थे, सडनली जीआईसी बढ़ गया, फीसें बढ़ गई और कई तरह के खर्चे बढ़ चुके हैं, आप उसको लेके परेशान हैं। ये आपको एक एक करके चीज बताता हूं कि आज Canada के अलावा और बेहतर क्या है आपके लिए। Canada का सबसे बड़ा विकल्प है Australia. Australia में वीज़ा में थोड़ी दिक्कत है क्योंकि हर बच्चे को वीज़ा नहीं मिलता। यदि आपके पास आइल्स में साढ़े छः बैंड हैं और आप एक बेहतर ज़िंदगी की तलाश में विदेश में पढ़ने के लिए जाना चाहते हैं तो क्यों आपके लिए Australia बेहतर है, आइए इस चीज़ के ऊपर डिस्कशन करते हैं। तो सबसे पहले ये जानेंगे कि क्यों लोग जाते हैं Australia. सो सबसे पहला हमारा पॉइंट रहेगा why Australia. Why Australia? Australia ही क्यों? क्यों आप मेलबर्न जाएं, क्यों आप सिडनी जाएं, क्यों पर्थ और ब्रिस्बेन जाएं? आज टोरंटो, वैंकूवर ना जाके आपको सलाह दूंगा कि आपको एक बार Canada जाने से पहले ये देख लेना और ऑप्शन क्या-क्या अवेलेबल है। Canada के अलावा आज आप मेलबर्न में जा सकते हैं। मेलबर्न और उसके बाद सिडनी, ये दो बड़े शहर हैं जहां पे ज़्यादातर इंडियन लोग जाके खुश होते हैं। दो तीन और छोटे शहर हैं जहां पे फ्यूचर अच्छा है, ज़िंदगी अच्छी है, जिसमें आता है नाम ब्रिस्बेन का, और ब्रिस्बेन के बाद दुनिया जाती है पर्थ में। कुछ लोग एडिलेड में भी अप्लाई करते हैं और भी छोटे-छोटे बहुत सारे कस्बे हैं, शहर हैं, बट आज सबसे पहली चॉइस स्टूडेंट की मेलबर्न होती है। मेलबर्न, मेलबर्न के बाद सिडनी होता है, फिर ब्रिस्बेन है, फिर पर्थ है। ये चार शहर है जहां पर हमारे बच्चे जाना चाहते हैं। सबसे पहला रीजन क्या होता है, क्यों बच्चों को आज Australia जाना चाहिए? सबसे पहला पॉइंट आता है हमारा Cost of Living. आज जब आप पढ़ने के लिए Canada में जाते हैं तो आपको रहने के लिए, खाने के लिए पैसे चाहिए होते हैं। तो अगर Cost of Living की बात करें तो Cost of Living में आप अगर Canada में रहते हैं तो आपको कम से कम दो हज़ार, ढाई हज़ार डॉलर एक बेसमेंट के लिए देना पड़ता है। यदि आप पूरा घर लेते हैं तो सात आठ हज़ार डॉलर कम से कम आपका महीने का खर्चा होता है। अलग बात, आप दो तीन जने रह सकते हैं। Cost of Living अगर Australia की देखी जाए तो एक बच्चा आराम से दो हज़ार डॉलर में घर अफोर्ड कर लेता है। उस दो हज़ार डॉलर के किराए के घर में आप दो तीन चार जने भी रह सकते हैं। सो रहने का खर्चा Australia में बहुत कम है Canada के कंपैरेटिवली। हाँ, आजकल हाउसिंग क्राइसिस चल रहे हैं, बट अगर आप सबर्ब्स में रहते हैं, शहर से थोड़ा बाहर रहते हैं, तो आप ये चीज़ें Australia में बेहतर तरीके से मैनेज कर सकते हैं। Cost of Living कम होने के कारण आपके माँ बाप के ऊपर प्रेशर नहीं होता, आपका पढ़ाई के ऊपर प्रेशर नहीं होता, आप सारा दिन काम ढूंढने नहीं जाते, आपका पढ़ाई में मन लगता है। सो जो भी अपना घर छोड़ के विदेश में पढ़ने के लिए जा रहा है, उसके लिए सबसे पहला फैक्टर होता है मेरा वहाँ पे खर्चा कितना होगा, रहने का खर्चा कितना होगा। सो यदि आप अच्छे से रहना चाहते हैं Canada में तो आपको दो से ढाई लाख रुपया महीना किराया चाहिए। वही अगर आप Australia में रहते हैं तो आपका चालीस पचास हज़ार रुपया किराए में आराम से अरेंजमेंट हो जाता है। दूसरा सबसे बड़ा फैक्टर आता है इनकम अपॉर्चुनिटीज़। जो बच्चे पढ़ने के लिए जा रहे हैं, सातों दिन पढ़ाई नहीं होती, बच्चे को हफ्ते में बीस घंटे पढ़ना होता है और उसके बाद बच्चा काम भी कर सकता है। ये इनकम अपॉर्चुनिटी में बच्चा जो पार्ट टाइम काम करता है, इसमें पैसे भी कमा लेता है। बहुत सारे बच्चे टैक्सी चलाते हैं, बहुत सारे लोग पिज़्ज़ा हट में छोटे-छोटे फूड जॉइंट्स के अंदर अपना कल्चर एक्सचेंज के लिए, अपने ज़िंदगी में कुछ सीखने के लिए छोटी-छोटी नौकरियां करते हैं। यदि हम इनकम अपॉर्चुनिटी की बात करें तो Australia के अंदर कम से कम आपको पच्चीस से तीस डॉलर एक घंटे के मिलते हैं। पच्चीस से तीस डॉलर एक घंटे के मिलते हैं एक नॉर्मल सी जॉब में, साधारण सी जॉब में। ये minimum wage rate होता है। यही अगर आप Canada की कंपैरिजन करें तो minimum wage rate पंद्रह, साढ़े पंद्रह डॉलर है और उस पर भी किसी के पास जॉब नहीं है। Australia में हर बच्चे के पास दो दो तीन तीन नौकरियां होती हैं। पढ़ाई के साथ अगर बच्चा पढ़े, अच्छी पढ़ाई मन लगा के पढ़े और साथ में पैसे भी बना ले, तो बच्चा अपना खर्चा आराम से निकाल सकता है। आप एक अच्छी कार अफोर्ड कर सकते हैं, आप अपनी फीस भी थोड़ी बहुत निकाल सकते हैं, अपने पेरेंट्स को भी सपोर्ट कर सकते हैं, आप अपनी ज़िंदगी बेहतर बना सकते हैं, क्योंकि मौसम भी आपके फेवर में होता है और आपको काम करना भी अलाउड होता है। इसके बाद अगला जो सबसे बड़ी हेडेक होती है स्टूडेंट को किसी कंट्री में जाने के लिए, वो होती है एजुकेशनल एक्सपेंस, फीस कितनी है।
और फीस के साथ होता है कि क्या हम इतनी फीस अफोर्ड कर पाएंगे। यदि आप Australia को चूज करते हैं तो Australia में छः महीने की फीस से वीज़ा मिल जाता है। यहीं Canada जाने के लिए आपको एक साल की फीस भरनी पड़ती है। सो छः महीने की फीस आठ हज़ार डॉलर से दस हज़ार डॉलर के आसपास होती है। यदि आप Canada जाएं, आपको कम से कम अठारह से बीस हज़ार डॉलर पहले फीस भरनी पड़ेगी। आज आपने बीस हज़ार डॉलर भर दिए, फिर आप Australia Canada के लिए जा रहे हैं। Australia में आठ से दस हज़ार डॉलर छः महीने की फीस भर के जा सकते हैं। और ये फीस कंपैरिजन करें तो Canada में और Australia में फीस का ज़्यादा फर्क नहीं है, बट इंस्टीट्यूशन के हिसाब से फ़र्क होता है। अगर आप अच्छी यूनिवर्सिटी में जाते हैं तो पैसे बहुत ज़्यादा लगते हैं, अगर आप प्राइवेट कॉलेज में जाते हैं तो पैसे कम होते हैं। बट Australia के अंदर ऑस्ट्रेलियन सरकार की पॉलिसी है कि आप छः महीने की फीस से आ सकते हैं, कोई आपको साल की फीस, कोई जीआईसी भरना ज़रूरी नहीं होता। लास्ट सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट जो होता है वो होता है Post-Study Work Opportunity. अब वीज़ा भी मिल गया, पढ़ाई भी ख़त्म होगी, और उसके बाद करना क्या है? क्या हमें कुछ काम करने के लिए टाइम मिलेगा जिसमें हम कुछ प्रैक्टिकल सीख पाएँ, कुछ चार पैसे बना पाएँ, कल को वहाँ पे सेटल हो पाएँ? आज के दिन Canadian सिटीजन के पास भी, जो Canadian नागरिक हैं उनके पास भी नौकरियां नहीं हैं, क्योंकि Canada एक भयंकर रिसेशन से गुजर रहा है। हो सकता है इस रिसेशन छः महीने चले, हो सकता है अगले तीन साल तक चले, कोई भी नहीं कह सकता, क्योंकि आज के दिन ज़्यादातर प्रॉब्लम आ रही है क्योंकि माइग्रेशन बहुत ज़्यादा हो रही है। सो, अगर हम देखते हैं post study work opportunity, there are very less, क्योंकि आज सिटीजन के पास भी वहाँ पे जॉब नहीं है। अगर यही आप Australia के अंदर देखते हैं तो कम से कम पचास हज़ार डॉलर से आपकी तनख्वाह शुरू होती है, और यदि आपको कुछ आता है तो आप डेढ़ लाख डेढ़ लाख Australian डॉलर तक नौकरी ले सकते हैं, पैसे भी कमा सकते हैं, साथ में अपॉर्चुनिटी भी है। सो ये चार फैक्टर हैं जो आज के दिन बच्चे को जाने से पहले सोचने हैं कि आपको Australia क्यों जाना है। Australia जाना क्योंकि लिविंग Cost of Living कम है, आपका खर्चा कम होगा रहने का। दूसरा, आपकी इनकम अपॉर्चुनिटी है, आप पैसे बना सकते हैं यदि आप बनाना चाहते हैं। तीसरा, एजुकेशनल एक्सपेंस फीस से कम है और छः महीने की फीस से जा सकते हैं। और चौथा, Post-Study Work Opportunity, आपको पढ़ाई के बाद वहां पे पांच साल का वर्क परमिट मिलता है, पांच साल तक आप वहां पे लीगली काम कर सकते हैं। ये रिसेंटली चेंजेस Australian गवर्नमेंट ने करी है। और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट कि यदि आपको Canada जाना है तो आपको 40 लाख रुपया चाहिए आज के दिन।
और यदि आप Australia जाते हैं तो आपका खर्चा बड़ी जोर लगाएंगे तो छः महीने की फ़ीस ही देनी है और छः महीने की फ़ीस ज़्यादा से ज़्यादा होगी दस हज़ार डॉलर से बीस हज़ार डॉलर हो जाएगी। टॉप की यूनिवर्सिटी में भी पढ़ने चाहोगे तो आठ लाख रुपए से बारह लाख रुपए लग रहा है। अगर आपको Australia जाना है, अच्छी से अच्छी यूनिवर्सिटी में चले जाओगे बारह लाख रुपए लगेगा, किसी कॉलेज में जाओगे आठ लाख रुपए लगेगा। वहीं अगर आप Canada जाते हैं तो कम से कम चालीस लाख रुपया लगेगा। आपको ये देखना है, अगर आप चालीस लाख रुपया लगा के जा रहे हैं आपको मिल क्या रहा है। लिविंग एक्सपेंस आपके ज़्यादा है, इनकम अपॉर्चुनिटी नहीं है क्योंकि लोगों को जॉब नहीं मिल पा रही, एजुकेशनल एक्सपेंस बहुत ज़्यादा है क्योंकि एक साल तो चालीस लाख दे दिए माँ बाप ने, अगले साल फिर चालीस लाख चाहिए। साथ के साथ Post-Study Work Opportunity, ठीक है Canada में तीन साल का वर्क परमिट मिलता है, बट जो लोग वर्क परमिट लेके भी गए हैं वो भी आज खाली बैठे हुए हैं, उनके पास भी आज नौकरी नहीं है। चाहते हैं एक बेहतर ज़िंदगी बनाना, आपका एक अच्छा फ्यूचर हो और पढ़ाई के साथ ये चीज़ें कंसिडर करनी है। कुछ कोशिश करी है आपको बताने की कि क्यों Australia एक बेहतर विकल्प है आपके पास। बाकी अगर आपके भाई बहन कोई Canada में रहते हैं, आपके पास बहुत सारी वहाँ पे जॉब अपॉर्चुनिटी है, आपको नौकरी मिल रही है, आपका लिविंग एक्सपेंस है, तो Canada से अच्छी कंट्री भी कोई नहीं है क्योंकि माइग्रेशन सिस्टम आज भी Canada को सपोर्ट करता है। डिसीजन आपने लेना है कि आज चालीस लाख खर्च के जाना है या आठ लाख रुपए खर्च के जाना है। कोशिश करी है आपको समझाने की, चाहते हैं कुछ अलग से करना, सोच समझ के अप्लाई करिएगा। धन्यवाद, जय श्री राम।